काफी यंग एज में सफलता पाने वाले सिंगरों में से एक जो बचपन से ही सिंगर बनने का ख्वाब देखते आये थे जस मानक मानक आज की यंग जनरेशन के लिए बहुत बड़िया उधारन है जिने अपना लक्षे बचपन से ही तैका रखा था कि वैब विश्य में क्या बढ़ना चाते हैं जलंदर पंजाब में जनमे 23 दिसंबर 1993 को जस मानक मानका दा मुंडा और जसी के नाम से भी जाने जाते हैं जस मानक ने अपनी स्कूलिंग हेमकुड पबली स्कूल से करी है एंड ग्रेजुवेशन पटेयाला की पंजाबी यूनिवर्स्टी से अपनी ग्रेजुवेशन की पढ़ाई पूरी करने के बाद पंजाब की जादर फैमिली यही सोचती हैं कि उनके बच्चे फॉरण चले जाएं और वहां पर ही सेटल हो जाएं ऐसी ही सोच मानक के परिवार की भी रही थी जिसके कारण वह भी आईलिट्स की तैरी में पूरी तरह से जुट गए थे लेकिन दुरभागे वश साल 2017 में उनके बड़े भाई गोपी मानक का एकसिडन्ट हो गया जिसके बाद उनकी देखबाल करने के लिए उन्हें फोरण जाने का प्लैन बीच में ही छोड़ना पड़ा उनके बड़े भाई मानक की सिंगिंग को लेकर हमेशा से सपोर्ट करते आये थे मानक अपनी स्कूल्स एंड कॉलेज के दुरान काफी फंक्शन्स में पार्टिस्पिर करते थे जिसके कारण वह अपने स्कूल एंड कॉलेज में काफी पॉपलर थे उनके काफी दोस्तों ने उन्हें अडवाइस करा कि तुम्हें अपने खुद के सौंग की वीडियो बनानी चाहिए जिसके बाद अपने पहले सौंग की वीडियो को रिलीस कराने के लिए उन्हें काफी स्ट्रगल करना पड़ा जिसके बाद बिल्कुल नई नई रिकॉर्ड लेवल बनी कमपनी गीत MP3 ने जस मानक के साथ मिलकर मानक का पहला डेब्यू सौंग यू टरन रिलीज करा लेकिन वे अपनी रीच बनाने में कामयाब नहीं हो सका जिसके मानक हगदार थे मानक को असल कामयाबी उनके ट्रैक प्रादा से मिली जिससे वे अपनी पैचान बनाने में कामयाब हो सके प्रादा सौंग की पहले ओडियो मानक ने रिलीस करी थी सौंग की ओडियो ही इतनी ज़्यादा वारल हुई कि उनकी ओडियन्स की डिमांड आनी शुरू हुई कि वे इसकी वीडियो भी बना कर डाले प्रादा की वीडियो डालते ही चंद घंटों में मिलियन व्यूज को क्रोस कर गई या तक कि वै जस्ट मानक की पहली वीडियो बनी जो यूटूब के ट्रेनि सेक्शन पर भी पहुँच पाई जिसके बाद कई सौंग मानक ने रिलिस करे जैसे व्या, बॉस, गल्फेंड, सूट पंजाबी और भी कई दमदार सौंग्स अपनी डेबिय अलबम जस्ट मानक ने साल 2019 में रिलिस करी जिसके भी सारे ट्रेक्स काफी पॉपलर हुए थे जस्ट मानक आज जिस भी गाने को अपनी अवास दे देते हैं वै बहुत जल्द वरल हो जाता है मानक एक अच्छे गाय के साथ साथ एक अच्छे गीतगार भी है वै जब सिर्फ नोभी क्लास में थे तब से ही उन्होंने सौंग्स लिखना शुरू कर दिया था मानक अपने सारे सौंग्स खुद ही लिखते हैं लेकिन उन्होंने कई सौंग्स अपने साथी कलाकारों के लिए भी लिखे हैं जैसे करन रंधावा के लिखा गया सौंग वेट निश्वान बुलर के लिखा गया सौंग कैलिफोनिया एंड जसी गिल के लिए लिखा गया सौंग काला सूर्मा एंड जॉर्डन सॉंग डीब जांडो एंड रोचकिला के लिए मानक अपने ट्रैक प्रादा के लिए अवार्ट से भी समानित करे गए थे गाना मिर्ची मुजिक अवार्ट फर बेस्ट सॉंग ऑफ दा यर मानक का लक्षे बच्पन से ही निर्धारित था कि उन्हें गायक ही बना है जो अपने आप में उनसे सिखने वाली बात है जहां एक तरफ तो आज का यूथ ये डिसाइड करने में कन्फ्यूज रहता है कि उन्हें अपनी लाइफ में किस पात को चूज करना है वही जस्मानक थे जिनोंने सिर्फ नौवी क्लास से ही गाने लिखना शुरू कर दिया था स्कूल के फंक्शनस में तो वह परफॉर्म करते ही आये थे जस्मानक ने अपना नाम पंजाबी म्यूजिक इंडस्री में अपनी मैनच से बनाया है वहे आज जिस भी मुकाम पर हैं सिर्फ अपने खुद के दम पर वीडियो को अंतक देखने के लिए आपका धनेवाद वीडियो को लाइक और शेयर जूरू करिएगा और प्लीज प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी जूरू करिएगा